हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका हमारे YouTube channel Tiwari fashion house में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में एक ऐसी चीज़ जिससे आप अपने कैमरे को DSLR कैमरे की तरह यूज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, वीडियो बनाते हुए आपके iPhone का कैमरा बिल्कुल DSLR कैमरे की तरह काम करेगा, बहुत ही परफेक्ट व्यूज़ आएंगे और बहुत ही अच्छा काम करेगा। तो एक छोटी सी ट्रिक है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को पूरा देखें। पूरी जानकारी के लिए बस वीडियो को पूरा देखें। बिल्कुल छोटा सा ट्रिक है और एक से दो मिनट का ही वीडियो बनेगा। वो मैं बता देता हूँ कि आपकी जो रिकॉर्डिंग है किस तरीके से, वीडियो रिकॉर्डिंग है किस तरीके से DSLR कैमरे की तरह काम करेगी। जी हाँ दोस्तों, ये मेरे iPhone का नॉर्मल कैमरा है, आप देख पा रहे हैं। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, ये मैंने ओपन कर लिया है। अभी आप देखिए, ये जो हमारा ग्रास मैट है आपको पूरा क्लियर दिख रहा है, किस तरीके से पूरा क्लियर आ रहा है। अब आपको इसको DSLR की तरह यूज़ करना है तो क्या करना है, देखो दोस्तों मैं इसके सामने अपना हैंड कर देता हूँ या कुछ भी आप पास में कोई चीज़ कर लेंगे, ठीक है, और एक क्लिक करेंगे तो ये जो बॉक्स बन जाता है, इस पर क्लिक करके आप दबाए रखेंगे तो ये एक ऑप्शन है ए ई ए एफ लॉक, ये ऑन हो जाता है। जो ऊपर ऑप्शन देख रहे हैं आप, ये ऑन हो जाता है। तो ये फिर आपका जो कैमरा है वो DSLR की तरह काम करता है। देखिए आप, नीचे की जो ग्रास है या दूर का कुछ भी होगा वो ब्लर आएगा और जो पास में होंगी चीज़ें वो एकदम से DSLR की तरह काम करेंगे। देखिए दोस्तों, मैं अपने हैंड को हटा लेता हूँ। अब भी ये देखो ब्लर आ रहा है। अभी मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो ए ई ए एफ लॉक जो ऑप्शन है ये डिसेबल हो जाएगा, तो फिर आपको ये जो दूर का है वो प्रॉपर तरीके से दिखने लगेगा। देखिए दोस्तों, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए विजुअलिटी में कितना फ़र्क है। देखिए अभी विजुअल देखिए इसका, और अभी इस पर जब मैं ए ई ए एफ ऑप्शन इसको लॉक कर देता हूँ तो अभी देखिए कैसे विजुअल दिख रहे हैं। तो मेरे हैंड के जो विजुअल्स हैं वो प्रॉपर तरीके से दिख रहे हैं और जो ग्रास है वो कैसे दिख रही है, या अदर दूर का कुछ भी अगर आप देखेंगे, देखिए जो टाइल्स है वो भी बिल्कुल ब्लर दिख रहे हैं। तो ये बहुत ही एक अच्छी ट्रिक है। इसको आप फ्रंट कैमरे और जो बैक कैमरा है दोनों पे यूज कर सकते हैं। देखिए कितना फ़र्क है। अब ये जो A E A F lock option on रहेगा तो दूर का जो है वो पूरा ब्लर आएगा। देखिए किस तरीके से ब्लर आता है। दोस्तों ये काफ़ी अच्छी ट्रिक है और अगर आप आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ये जो ट्रिक्स हैं ये बहुत मेहनत करने के बाद हमें मिलती हैं। ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा रहेगा अगर आप इस तरीके से वीडियो बनाते हैं। iPhone है और लो लाइट में भी कितनी अच्छे विजुअल्स दिख रहे हैं। जो मेरे हाथ की जो रेखाएं हैं वो भी नज़र आ रही हैं। देखिए आप बिल्कुल DSLR की तरह काम कर रहे हैं और दूर का जो भी है वो ब्लर आ रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you दोस्तों। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।